नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे sindhu ghati sabhyata के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस टॉपिक के 15 प्रश्न महत्वपूर्ण लिए हैं जो विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में आए हुए हैं और ये वीडियो टारगेट कर रहे हैं Second grade SST के स्टूडेंट के लिए और रीट भर्ती परीक्षा में जिनके टॉपिक हैं sindhu ghati sabhyata. और दोस्तों जितने भी परीक्षाओं में ये टॉपिक है sindhu ghati sabhyata का, उन सब के लिए ये महत्वपूर्ण वीडियो है। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, और जो अंतिम में जो प्रश्न है वो और ही महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है, किस हड़प्पीय स्थल से एक साथ दो फसलें उगाए जाने के साक्ष्य मिलते हैं? तो दोस्तों कौन सा हड़प्पा सभ्यता का स्थल है जहां से दो फसलें एक साथ उगाए जाने के साक्ष्य मिलते हैं? ऑप्शन है हड़प्पा, रोपड़, बनावली और कालीबंगा। तो इनमें से आपका सही उत्तर हो जाएगा कालीबंगा। जी हाँ दोस्तों, कालीबंगा से दो फसलें एक साथ उगाए जाने के साक्ष्य मिलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। जी हाँ दोस्तों, सूची एक है, जैसे सभ्यता स्थल के नाम दे रखे हैं बालाकोट, सुरकोटड़ा, लोथल और चन्हुदड़ो, और सामने दे रखे हैं इनमें क्या क्या चीजें बनती थी, कौन कौन सी चीजें किस स्थल से मिली हैं, उनको आपको सुमेलित करना है। तो दोस्तों बालाकोट, जी हाँ बालाकोट में मिली थी वह है आपकी चीज सीप उद्योग। बालाकोट मिला था सीप उद्योग। और उसके बाद में है सुरकोटड़ा, सुरकोटड़ा से मिले थे आपके कलश समाधान। और उसके बाद में है लोथल, लोथल से आपके मिले थे बंदरगाह, जो डॉक यार्ड कहलाता है बंदरगाह। और चन्हुदड़ो से मिला था मन का बनाने का कारखाना। तो दोस्तों ये प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, इस प्रश्न को भी आप आ, नोट करके रखें, काफी अच्छा प्रश्न है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है, वह सील जिस पर एक योगी की आकृति बनी हुई है जो पशुपति शिव जैसी दिखाई देती है, कहां से मिली है? तो दोस्तों ऑप्शन है मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, लोथल से या फिर कालीबंगा से। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा, काफी अच्छा प्रश्न है, मोहनजोदड़ो। तो ये पशुपति शिव जैसी दिखाई देती है, ये शील है, मोहर है जो मिली है मोहनजोदड़ो से। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है, sindhu ghati sabhyata में मोहरों के निर्माण के लिए किस सामग्री का प्रयोग नहीं किया गया? तो दोस्तों sindhu ghati sabhyata में मोहरें काफी मिली हैं, उनमें से कौन सी सामग्री का प्रयोग नहीं किया गया है? तो एक तो है आपकी सेल खड़ी, लोहा, चांदी या फिर कैल्साइट। तो दोस्तों इसमें सही उत्तर हो जाएगा आ, लोहा। लोहे का प्रयोग मोहरें बनाने के लिए प्रयोग नहीं किया गया था और सबसे ज्यादा प्रयोग किया गया है सेल खड़ी की मोहरें मिली, सबसे ज्यादा मोहरें सेल खड़ी की बनी हुई sindhu ghati सभ्यता में मिली हैं। तो इस प्रश्न को भी आप ध्यान में रखिएगा। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किसने कहा वास्तव में ऐसा प्रतीत होता है कि मिस्र, यहां मिस्र टाइप हो गया, और मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यताओं की भांति हड़प्पा सभ्यता एक धर्म राज्य पर आधारित थी। तो दोस्तों ये किसने कहा था? A L Basam, B B Lal, D D Kosambi या फिर अर्नेस्ट मेके ने। तो दोस्तों एक बार प्रश्न फिर से देख लें, किसने कहा वास्तव में ऐसा प्रतीत होता है कि मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यता की भांति हड़प्पा सभ्यता एक धर्म राज्य पर आधारित थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा A L Basam. A L Basam है जो इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों के निम्नलिखित में से कौन से मनोरंजन के साधन थे? दोस्तों ऑप्शन है आपके चौसर, पासा, नृत्य या फिर आखेट। इन चारों में से कौन कौन से हड़प्पा सभ्यता के लोगों के मनोरंजन के साधन थे? चौसर, पासा, नृत्य और आखेट। तो ऑप्शन है सही कौन सा है बताना है, केवल ए और बी, केवल बी और सी, केवल ए बी और सी और ए बी सी डी। तो इनमें से कौन कौन से हड़प्पा सभ्यता के लोगों के मनोरंजन के साधन थे? तो दोस्तों ऑप्शन हो जाएगा राइट इसका ऑप्शन चार, ए बी सी डी, यानी चारों ही चीजें हड़प्पा सभ्यता के मनोरंजन के साधन थे। इस चीज को भी हम नोट करके रखें। अगला क्वेश्चन है, तो प्रश्न संख्या सात है, हड़प्पा सभ्यता के निम्न में से किस स्थल से अग्नि पूजा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो दोस्तों इनमें से आपको बताना है, जिस ऑप्शन में से निम्न में से हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, बनावली और मांदा। तो दोस्तों बहुत से ऐसे स्थल थे जहां से अग्नि पूजा के साक्ष्य मिले हैं या फिर अग्निकुंड मिले हैं। तो दोस्तों इनमें से कौन सा राइट आंसर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बनावली, और कई लोग इसको बनवाली भी कहते हैं। तो बनावली स्थल है जहां से अग्नि पूजा के साक्ष्य प्राप्त हुए थे। तो आप अगर कहेंगे तो मैं पिन करके बता दूंगा कि अग्नि पूजा के साक्ष्य कहां कहां से मिले हैं, पूरे टोटल स्थल है वो भी बता सकता हूं। और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस पूरा स्थल के दुर्ग में सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं? जो क्रमबद्ध सात अग्निकुंड हैं वह आपके कहां से, कौन से स्थल से प्राप्त हुए हैं? हड़प्पा से, मोहनजोदड़ो से, या फिर लोथल से, या फिर कालीबंगा से? तो दोस्तों सात अग्निकुंड हैं जो आपके कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। दोस्तों इस चीज को भी नोट करके रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी पूजा हड़प्पा संस्कृति में नहीं होती थी? तो दोस्तों इनमें से एक किस है, किसकी पूजा हड़प्पा सभ्यता के लोग नहीं करते थे? ऑप्शन है आद्य रूप शिव, मातृदेवी, पीपल या फिर विष्णु। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके विष्णु। विष्णु की पूजा हड़प्पा संस्कृति के लोग नहीं करते थे और फिर आद्य शिव है, पीपल है, मातृदेवी है, इनकी पूजा हड़प्पा सभ्यता के लोग करते थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति की अधिकांश मोहरें निम्नलिखित से बनी हुई है। हड़प्पा सभ्यता की अधिकांश मोहरें किस चीज से बनी हुई है? तो पहले भी हम बात कर चुके हैं, तो ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा आपका सेल खड़ी। सेल खड़ी की अधिकांश मोहरें हड़प्पा सभ्यता में मिली हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद के साक्ष्यों को आधार बनाकर किस विद्वान ने सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता के पतन के लिए आर्यों के आक्रमण को उत्तरदायी ठहराया था? तो दोस्तों ऐसे कौन से विद्वान थे जिन्होंने हड़प्पा सभ्यता को सर्वप्रथम आर्यों के आक्रमण को उनके लिए उत्तरदायी बताया कि आर्यों के आक्रमण के कारण ही हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ था। तो दोस्तों ऑप्शन है Mortimer Wheeler, George Dales, PV Kane या फिर वीबी लाल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्टिमर व्हीलर, जिन्होंने बताया था कि हड़प्पा सभ्यता का पतन आर्यों के आक्रमण के कारण हुआ था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थल में हड़प्पा लिपि में बहुत बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ एक लघु अभिलेख प्राप्त हुआ है? जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ एक नगर के बाहर लगा हुआ ये बोर्ड मिला है, जो कहाँ से मिला है? बानावली से, धोलावीरा से, कालीबंगा से या फिर मोहनजोदड़ो से? तो दोस्तों हड़प्पा लिपि में लिखा हुआ एक बहुत बड़े बड़े अक्षरों वाला लेख मिला है जो आपके मिला है धोलावीरा से। तो दोस्तों अगला ही प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल प्राचीन शुतुद्रु नदी पर स्थित है? तो दोस्तों यह है चन्हुदड़ो, राखीगढ़ी, हड़प्पा और रोपड़। इनमें से कौन सा स्थल शुतुद्रु नदी पर स्थित है? तो दोस्तों यह है प्राचीन शुतुद्रु नदी पर, तो आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा रोपड़। रोपड़ था जो शुतुद्रु नदी पर स्थित था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछा गया है। निम्न में से हड़प्पी स्थलों में से किन में चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं? दोस्तों हड़प्पा के कौन से स्थल है जहां से चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं? तो ऑप्शन है आपके कालीबंगा, लोथल, मोहनजोदड़ो और सुरकोटड़ा। इनमें से किन किन स्थलों पर चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं? तो ऑप्शन देखते हैं।
नीचे दिए गए सही कूट का आपको प्रयोग करना है। ऑप्शन है ए एवं बे, ए और से, बे और से, से और दे। इनमें से कौन सा सही उत्तर आपका है जहां से चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके ए एवं बे। तो कालीबंगा और लोथल ऐसे स्थल हैं जहां से इन ऑप्शन में वहां पर चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ये बहुत ही शानदार प्रश्न है। एक मुद्रा पर एक व्यक्ति बाघ से लड़ता हुआ अंकित है, ये किस हड़प्पन स्थल से प्राप्त हुई है? ये दोस्तों परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो एक व्यक्ति बाघ से लड़ता हुआ अंकित किया गया एक मुद्रा पर, और ये किस स्थल से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो, राखीगढ़ी, कालीबंगा या फिर बनावली? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो। जी हाँ दोस्तों, मोहनजोदड़ो से ये मुद्रा प्राप्त हुई है। तो दोस्तों ये थे आपके पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या वाकई में प्रश्न अच्छे हैं। तो अच्छे हैं तो इस प्रकार के और प्रश्न मैं आप लोगों के लिए बनाने के लिए तैयार हूं। तो धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।